दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए नर्सिंग ऑफिसर के लिए अपना online form घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले एमपी ऑनलाइन की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं government medical college Shivpuri MP. तो click to apply the post nursing officer in government medical college Shivpuri, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले मैं इसकी जो डिटेल्स है वो बता देता हूँ, फिर फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं Shrimant Rajmata Vijaya Vijayaraje Scindia medical college and hospital Shivpuri. तो यहाँ पर आपको फॉर्म भरने से पहले इसकी जो रूल बुक है, नोटिफिकेशन, वो चेकआउट कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं श्रीमंत राजमाता विजयाराजे सिंधिया चिकित्सा महाविद्यालय शिवपुरी की तरफ से ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पर नर्सिंग संवर्ग के सीधी भर्ती के रिक्त पद हेतु सूचना है। यहाँ पर दोस्तों आपकी जो आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि एक आठ दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है। आप यहाँ पर तीस आठ दो हज़ार तेईस तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट रहेगी अनारक्षित you are candidate की ओपन और यहाँ पर कैटेगरी वाइज यहाँ पर योग टोटल वैकेंसी इक्कीस है। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं जो पोस्ट है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता स्टाफ नर्स, तो यहाँ पर अभ्यर्थी अनिवार्य रूप से भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान के साथ टेन प्लस टू पद्धति बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए और शासकीय बीएससी नर्सिंग अथवा जनरल नर्सिंग एवं ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान प्रशिक्षण होना चाहिए और मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसलिंग में जीवित पंजीयन होना जरूरी है। यहाँ पर स्टाफ नर्स के पद हेतु नियुक्ति हेतु निर्देश, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नर्सिंग ऑफिसर मध्य प्रदेश शासन निर्देशानुसार देय वेतन होगा। यहाँ पर आपका वेतनमान एवं अन्य भत्ते दिए जाएंगे, यहाँ पर निम्नानुसार लागू होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको आवेदन शुल्क, यहाँ पर आपको अनारक्षित एवं अन्य पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर श्रेणी हेतु पाँच सौ रुपये और यहाँ पर अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग केवल गैर क्रीमी लेयर तथा आर्थिक रूप से कमज़ोर संवर्ग निःशक्तजन उम्मीदवारों के लिए यहाँ पर दो सौ पचास रुपये और यहाँ पर उक्त आवेदन शुल्क के अतिरिक्त में एमपी ऑनलाइन का पोर्टल शुल्क एक सौ सत्तर रुपये ऐड होगा इसमें। तो ये आपका शुल्क रहेगा। यहाँ पर आपकी आयु सीमा की बात करें तो अनारक्षित वर्ग के लिए अठारह से चालीस वर्ष और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, शासकीय निगम, मंडल, स्वशासी संस्थाओं के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाँच वर्ष की छूट मिलेगी इन लोगों को। तो यहाँ पर आपकी आयु की गणना एक जनवरी दो हज़ार तेईस के आधार से की जाएगी।
दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले ये सारा नोटिफिकेशन चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं फॉर्म फिल करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहां पर आपको सबसे पहले आई फॉर्म में आपके यहां पर क्रिएट अकाउंट बनाना है। तो यहां पर नॉट रजिस्टर्ड क्रिएट अकाउंट, इस पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एप्लीकेंट फर्स्ट नेम, यहाँ पर मिस्टर एम आर एस ये कुछ भी नहीं लगाना है, यहाँ पर आपको अपना नेम डाल देना है। और यहाँ पर आपको लास्ट नेम या मिडिल नेम हो तो इसमें डालेंगे। यहाँ पर आपको एप्लीकेंट का लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पर फादर्स नेम डालेंगे, यहाँ पर मदर्स नेम, और यहाँ पर दोस्तों आपको डेट ऑफ बर्थ, आपको इस कैलेंडर से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पर आपको आप मेल कैंडिडेट है फीमेल कैंडिडेट वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपकी कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से आते हैं वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी डालेंगे। यहाँ पर आपको यूज़र नेम, आपको एक यूज़र नेम बना लेना है और यहाँ पर उसको पासवर्ड बना लेना है। यहाँ पर आपका जो पासवर्ड रहेगा एक अक्षर बड़ा बाकी छोटे में, और कुछ नंबर और स्पेशल कैरेक्टर आपको डाल लेना है। दोनों में सेम पासवर्ड डालेंगे। ये कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल करेंगे, सबमिट करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आपका जो रजिस्ट्रेशन हो जाएगा कम्प्लीटली। तो आपको यहाँ पर अपना यूज़र आईडी और यहाँ पर पासवर्ड ये कैप्चा को फिल करेंगे, लॉगिन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप जैसे लॉगिन करेंगे आपका डेटाबेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले प्रोफाइल प्रोफाइल सिलेक्शन वाले ऑप्शन पर आना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपकी चार पांच स्टेप में फॉर्म भराएगा। तो यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी इससे रिलेटेड वीडियो आ सके आपके पास में। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एप्लीकेंट नेम, तो यहाँ पर आपको अपना हिंदी में नाम लिखना है। आप गूगल ट्रांसलेट में भी करके अपना हिंदी में नाम यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों डोमिसाइल स्टेट, आप यहाँ पर डोमिसाइल स्टेट एमपी के हैं, अदर एमपी के, वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फिर आपको आर you married, आप मैरिड कैंडिडेट है या अनमेरिड, वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर 40 परसेंट से ज़्यादा हैंडीकेप में आते हैं तो यस करके अपने हैंडीकेप का प्रकार सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं आते हैं तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर अगली स्टेप आती है पर प्रेजेंट एड्रेस। यहाँ पर आपको अपना address, house number, building number, colony जो भी हो, लैंडमार्क, वो फुल अपना एड्रेस डाल देंगे इस बॉक्स में। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपनी तहसील का नाम सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डाल देंगे। यहाँ पर दोस्तों अगर आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो इस डब्बे पर टिक कर सकते हैं, अलग अलग देना चाहते हैं तो अलग भी दे सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों फिर अगली स्टेप आती है क्वालिफिकेशन डिटेल्स। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट डिग्री, यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी जो भी सारी क्वालिफिकेशन है वो ऐड कर लेना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर टेंथ क्लास या जो भी स्टार्टिंग में हो, सबसे पहले यहाँ पर हाई स्कूल की डिटेल्स दे देना है, फिर यहाँ पर बारहवीं की, फिर डिप्लोमा या डिग्री आपके पास में क्या है वो सारी डिटेल्स यहाँ पर ऐड करेंगे। जैसे आपको हाई स्कूल की देना है पहले तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर टेंथ, और यहाँ पर दोस्तों आपको किस आर्ट्स से है, कॉमर्स से है, जो भी आपका सब्जेक्ट है, तो जैसे टेंथ में ऑल आता है तो ऑल सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर फुल टाइम था, पार्ट टाइम, वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर पासिंग ईयर और यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी बोर्ड नेम आएगा इस बॉक्स में। यहाँ पर आपका रिजल्ट मार्क्स में आता है या परसेंटेज में, वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपना रोल नंबर डालेंगे और यहाँ पर ऑब्टेन मार्क कितने नंबर आए हैं टोटल वो डालेंगे और यहाँ पर टोटल कितने नंबर का पेपर होता था वो डालेंगे। यहाँ पर कितना परसेंटेज बना है आप उसके बाद में ऐड बटन पर क्लिक कर देंगे। इसी प्रकार से आपको बारहवीं कक्षा की और फिर यूजी या डिप्लोमा जो भी हो आपके पास में वो यहाँ से सारी क्वालिफिकेशन ऐड कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों सारी क्वालिफिकेशन ऐड होने के बाद में नेक्स्ट करेंगे। तो फिर यहाँ पर अगले स्टेप आती है, यहाँ पर आपकी जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है तो यहाँ पर आपको ब्राउज़ पर क्लिक करना है, अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है। आपको यहाँ पर जो फ़ोटो का साइज़ रहेगा अस्सी के बी से कम का साइज़, अस्सी के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और पाँच के बी से कम नहीं होना चाहिए। पाँच से अस्सी के बी के बीच में आपकी फ़ाइल का साइज़ होगा। जेपीजी फॉर्मेट में तो अपलोड हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर अपलोड कर देना है और इन दोनों बॉक्स पर टिक करेंगे और यहाँ पर अपलोड डोमिसाइल सर्टिफिकेट, तो यहाँ पर आपको अपना मूल निवासी प्रमाण पत्र अपलोड करना पड़ेगा जिसका साइज़ दो सौ दो सौ के बी से कम होना चाहिए और यहाँ पर जेपीजी फॉर्मेट में आप अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद में सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। दोस्तों फिर आपको इसका प्रिंट रिसिप्ट, तो आपकी जो डिटेल्स है इसकी यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल के अपने पास में रख लेना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको होम पर क्लिक कर देना है। तो फिर से यहाँ पर आपको रनिंग एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों अगर आपकी जो आईडी है बार बार लॉग आउट हो रही है तो आपको लॉगिन कर लेना है, ये सर्वर प्रॉब्लम हो सकती है तो आपको ट्राई करना है। तो यहाँ पर रनिंग एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे, फिर आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अप्लाई इस पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो रिक्वायरमेंट, यहाँ पर रिक्वायरमेंट ऑफ नर्सिंग ऑफिसर, यहाँ पर आपकी जो पोस्ट आएगी वो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो आपको ये डिटेल्स देख के उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। फिर आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं पोस्ट कोड वन पोस्ट टू, तो यहाँ पर जो है नर्सिंग ऑफिसर और यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर संविदा, तो आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे उस पर टिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस पोस्ट जैसे नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट के लिए आपके पास में यहाँ पर science biology and nursing bachelor of science में होना चाहिए आपके पास में, या फिर आपको यहाँ पर जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी इसका ये डिप्लोमा होगा तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। जीएनएम का एन ए एन डी यहाँ पर एचएससी and GNM, अगर आपके पास में जीएनएम है यहाँ पर तो ये आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो ये सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको रिलैक्सेशन डिटेल्स, तो यहाँ पर are you ex serviceman है तो यस करना है, नहीं तो आपको नो पर टिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों are you work government state corporation मंडल या किसी में नगर सैनिक है तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। यहाँ पर दोस्तों है pass government nursing school, government और सेमी गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज, तो यहाँ पर आपको इससे अगर पास है तो यहाँ पर इनमें से सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर valid registration number of Madhya Pradesh nursing counselling का अपना वैलिड रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है इस बॉक्स में। यहाँ पर एक्सपीरियंस डिटेल, अगर आपके पास में एक्सपीरियंस डिटेल है तो गवर्नमेंट का, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट करके ऑर्गेनाइजेशन नेम, डेस्टिनेशन, यहाँ पर स्टार्ट डेट, टिल डेट, तो ये डिटेल्स दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान से समझिएगा आपके जो डॉक्यूमेंट किस प्रकार से आपको अपलोड करना है। अगर यहाँ पर ध्यान से नहीं समझेंगे तो आपके डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होंगे, आप दिक्कत में बार-बार परेशान होंगे। तो यहाँ पर आपको तो दोस्तों यहाँ पर आपको टेंथ क्लास की मार्कशीट अपलोड करना है, जिसका साइज़ 200 के बी से कम होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट रहेगा। और यहाँ पर आपकी जो ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट ये भी 200 के बी से कम साइज़ में जेपीजी फॉर्मेट रहेगा। और यहाँ पर दोस्तों बीएससी नर्सिंग या जनरल नर्सिंग मार्कशीट दो में से कोई जो भी आपके पास में हो वो यहाँ पर मैक्सिमम फाइल साइज़ 500 के बी के अंदर में पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है ये। और यहाँ पर फ़ोटो आइडेंटिटी और एड्रेस प्रूफ, आपको एक आधार कार्ड या वोटर आईडी जो भी हो वो यहाँ से आपको अपलोड करना है। इसका साइज़ 500 के बी से कम होना चाहिए और ये पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड होगी। और यहाँ पर certificate of MP nursing counselling का रजिस्ट्रेशन यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा, जिसका 200 के बी से कम साइज होना चाहिए। ये वाला जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा। और यहाँ पर certificate of ex serviceman है आप, तो यहाँ पर ये दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों ये ध्यानपूर्वक आपको ये साइज में ही अपलोड करना है, तो अपलोड हो जाएंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में यहाँ पर इस डब्बे पर टिक करेंगे और सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। तो आपको अपने आगे की स्टेप में यहाँ पर हो सकता सर्वर डाउन हो, आपको बार बार लॉग आउट होना पड़े, तो आपको बार बार ट्राई करना है। तो दोस्तों सर्वर डाउन भी चलता है तो बार बार लॉग आउट होता है, तो आप ट्राई कीजिएगा। जैसे ही सबमिट करेंगे फिर आपको अगले स्टेप में अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है, तो आपको ये आपका फॉर्म फाइनली सबमिट हो जाएगा। तो उसका प्रिंट आउट निकाल के सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप government medical college Shivpuri MP nursing officer के लिए अपना online form घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट करके रखें, जिससे आगे भी आपको इससे रिलेटेड वीडियो मिल सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।